नमस्कार, मैं हूं पत्रकार रिफत नसीम और आप देख रहे हैं rabg live. नीतीश के फैसलों से jdu में मचा कोहराम। जी हां, इन दिनों nitishkumar का कई फैसला जनता को रास नहीं आ रहा है। जाहिर सी बात है कि nitishkumar जिस तरह से पार्टी को बिना विश्वास में लेते हुए फैसले लेते जा रहे हैं, वे jdu में दरार पैदा कर रहा है। बता दें कि इन दिनों तेजस्वी के नेतृत्व में 2025 चुनाव और jdu राजद के विलय की चर्चा जोरों पर है, लेकिन jdu के वरिष्ठ नेता नीतीश के इस फैसले पर भड़के नजर आ रहे हैं। हालांकि जब nitishkumar ने देखा कि उनके फैसलों से jdu में दरार पैदा हो सकता है तो उन्होंने नया दाव खेला है। आपको बता दें कि jdu नेता उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है कि सबसे पहले bihar के तमाम राजनीतिक दलों को ये समझना चाहिए कि मुख्यमंत्री nitishkumar के इस ऐलान के बाद tejashwi yadav ने क्या कुछ कहा है। कुशवाहा ने कहा कि tejashwi yadav ने साफ तौर पर कहा कि अभी वे लोकसभा चुनाव यानी 2024 के चुनाव के बारे में सोच रहे हैं। अभी उनका फोकस लोकसभा चुनाव पर है, इसलिए वर्तमान में महागठबंधन के लिए लोकसभा चुनाव महत्वपूर्ण भी है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि हम लोग फिलहाल 2025 विधानसभा चुनाव के बारे में सोच भी नहीं रहे हैं। jdu और rjd के विलय के सवाल पर उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि इसमें कहीं भी कोई भी सच्चाई नहीं है। इसको लेकर पार्टी में कभी कोई चर्चा नहीं हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि आगे ऐसा कुछ भी होता है तो ये आत्मघाती कदम होगा, यानी कि कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा को nitishkumar का वे बयान रास नहीं आ रहा है कि 2025 में महागठबंधन tejashwi yadav के नेतृत्व में चुनाव लड़ेगा। दूसरी ओर उपेंद्र कुशवाहा jdu और राजद के विलय के भी खिलाफ हैं। ऐसे में jdu के आक्रामक तेवर को देखते हुए nitishkumar को शायद यह एहसास हो गया कि jdu बिखरने की राह पर है। इसको देखते हुए nitishkumar ने इस चर्चे को खारिज कर दिया कि jdu और राजद का विलय होने जा रहा है। उन्होंने कहा कि jdu और राजद के विलय की कोई बात नहीं है। nitishkumar ने कहा कि jdu किसी भी दल से कमजोर नहीं है, हमारी अलग पहचान है। उन्होंने कहा कि वैसे 2024 के आम चुनाव में वे संपूर्ण विपक्ष को एकजुट कर उन्हें एक प्लेटफॉर्म पर लाने का काम करते रहेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि 2014-15 में jdu और राजद को एक साथ लाने की कोशिश की गई थी, पर वे सफल नहीं हो सकी, लेकिन वर्तमान में इस तरह की कोई बात नहीं है। इस तरह nitishkumar ने jdu और राजद में विलय की संभावना को इनकार करते हुए पार्टी के नेताओं को मनाने की कोशिश की है, लेकिन जानकारों के अनुसार जिस तरह से nitishkumar का तेजस्वी प्रेम कुछ ज्यादा ही उमड़ कर सामने आ रहा है, उसको देखते हुए jdu में कलह का ये दौर फिलहाल खत्म होता नजर नहीं आ रहा। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इसे लाइक करिए, हमारे लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।